Good morning to all I am Ravika from S I M T बच्चे, हमने जो आज टॉपिक करना है, वो है planning planning के हमने जो है प्रोसेसेस की थी या स्टेप्स किए थे लास्ट में, ठीक है? अगर से आपको हो being aware of opportunities market competition customer strength and weakness ठीक है? अब इन्हीं को हमने जो है क्या करना है, आगे फर्दर एक्सप्लेन करना है। फर्स्ट स्टेप जो था वो था बीइंग अवेयर ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ बोलते इसमें क्या होता है, इस फर्स्ट स्टेप में जो है आपको क्या करना है, इसमें सारे के सारे मैनेजर्स जो हैं वो जो है फ्यूचर को देखेंगे कि हमें फ्यूचर में कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो आ रही हैं, और उसके बाद उसे क्लियरली और कम्प्लीटली जो है वो क्या करेंगे, देखेंगे कि हमें एग्जैक्ट में क्या अपॉर्चुनिटीज़ या हमें जो है अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं सब। और उसके बाद उसको जो है उनकी स्ट्रेंथ का, वीकनेस का या उन्हें प्रॉब्लम्स जो हैं जो वो सॉल्व करना चाहते हैं, ठीक है, वो उन्हें जो है वो करनी पड़ेगी, ठीक है। और इसके बाद उनको जो है कितना गेन होता है, सबसे पहले ऑब्वियसली आपको अपनी स्ट्रेंथ या वीकनेस पता होगी तो आप समझ सकते हो कि किस तरह की प्रॉब्लम्स जो हैं वो आपको सॉल्व करनी है और क्यों। और इसी में हमें जो है एक्सपेक्ट होता है कि हम कितना गेन जो है वो ले सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट जो है वो हमने क्या करना है, setting realistic objectives depend on market क्या है, एक्सपेक्टेड कंपटीशन क्या है, कस्टमर क्या चाहता है, कि हमने जो है रियलिस्टिक ऑब्जेक्टिव्स जो है, ठीक है, वो क्या होंगे। और उसमें जो है डिपेंड करते हैं मार्केट्स में कि मार्केट क्या होगी, एक्सपेक्टेड कंपटीशन क्या होगा, कस्टमर जो है वो क्या चाहते हैं। नेक्स्ट जो है वो क्या है, सेटिंग ऑब्जेक्टिव्स। बोलते हमारे पास जो सेकंड स्टेप है planning का वो क्या है कि हमने इस्टेब्लिश करना है अपने ऑब्जेक्टिव्स को, ठीक है। ऑब्जेक्टिव्स जो होते हैं वो स्पेसिफाई करते हैं कि एक्सपेक्टेड रिजल्ट जो है वो हमारा एंड पॉइंट क्या बताएगा कि क्या होना चाहिए, क्या हमें करना है, किन किन प्रोमिसेस या फेसेस के अंदर जो है हमने प्लेस करना है। इसमें हमारे पास स्ट्रैटेजीज़ क्या हैं, पॉलिसीज़ क्या हैं, प्रोसीजर्स क्या हैं, रूल्स क्या हैं, या हमें कौन सा बजट या प्रोग्राम जो है वो लेना है ताकि हम अपने ऑब्जेक्टिव्स जो हैं वो अचीव कर पाएँ। सबसे पहले देखो ये जो है ये हमारा सेकंड मोस्ट है, इसमें हमने क्या, कैसे, कब, कहाँ, किस जगह पे क्या चीज़ों को फॉलो करके या कौन-कौन सी चीज़ों को करके हम अपने गोल तक जो है वो पहुँचेंगे, इस चीज़ में हमें इस चीज़ की क्लैरिटी मिलती है। नेक्स्ट है डेवलपिंग प्रीमिसेस। ये जो है ये हमारे पास थर्ड इंपॉर्टेंट स्टेप है कि जिसमें हमने डेवलप करना है प्रीमिसेस को। प्रीमिसेस क्या होते हैं?
प्रीमिसेस ऐसी चीज़ें मींस ऐसी जगह होती है जहाँ पे हम वर्क करते हैं और बोलते हैं ये इम्पोर्टेंट होता है सारे के सारे मैनेजर्स के लिए, जिसमें जो है planning इन्वॉल्व होती है और इसमें planning को हमने एग्री करते हैं अपनी प्रीमिसेस के लिए। नेक्स्ट जो है वो क्या है फोरकास्टिंग। फोरकास्टिंग जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रीमिसेस होती हैं कि इसमें हमें काइंड ऑफ मार्केट जो है वो क्या होगी, वॉल्यूम ऑफ सेल क्या होगी, प्राइसेस क्या होंगे, प्रोडक्ट क्या होंगे, टेक्निकल डेवलपमेंट्स जो हैं वो क्या हैं, कॉस्ट क्या है, ये सारी चीज़ें जो हैं ये हमें देखनी पड़ती हैं। Next, identifying alternative courses of action. हमें जो है ऑल्टरनेटिव का मतलब होता है जब हम एक की जगह पे कोई दूसरी चीज़ को यूज़ कर सकते हैं, यानी कि अगर हमने इस स्टेप को फॉलो नहीं किया तो और दूसरे कौन से स्टेप्स हैं जिन्हें हम फॉलो कर सकते हैं। अब बोलते हैं हमने क्या करना है, सर्च या एग्जामिन करना है ऑल्टरनेटिव कोर्सेज ऑफ एक्शंस कि हमारे पास कौन-कौन से और स्टेप्स या हमें और कौन-कौन सी जो है एक्शंस अवेलेबल हैं जो हम उसकी जगह पे कर सकते हैं। प्लानर जो है उसे अपनी एग्जामिनेशन को पहले ही करना होगा और अपने गोल्स को, चलो ये गोल नहीं हुआ तो हम दूसरा गोल जो है वो ले कर लेंगे, ठीक है, उन्हें जो है एडवांस में ही डिसाइड करके रखना है, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो है इवैल्यूएटिंग ऑल्टरनेटिव कोर्स। इवैल्यूएटिंग का मतलब क्या है कि जब हमें जो है इवैल्यूएशन करनी है अपने कोर्सेज़ की, या हमने पता करना है कि हमारे पास कौन-कौन से ऑल्टरनेटिव कोर्सेज जो है वो अवेलेबल। इवैल्यूएशन का मतलब होता है जब हम ये देखते हैं कि उससे हमें कितना बेनिफिट जो है वो देखने को मिल रहा है या वो हमारे लिए कितने बेनिफिशियल हैं, उनमें स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स क्या हैं, वीक क्या हैं, ठीक है। और उसमें जो है कि उनके अब जो हमने चीज़ें सोची हैं, दूसरी चीज़ें सोची हैं, क्या वो उसके इक्वल है या नहीं। अगर तो वो इक्वल होगी हम तभी उसको क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे, अदरवाइज़ हम उसे ड्रॉप कर देंगे, हम उसे नहीं लेंगे। सिक्स्थ है selecting a course. Selecting an alternative course, ये जो है एक रियल पॉइंट होता है हमारा डिसीजन मेकिंग का। इस पॉइंट पे हमने जो है कौन सा प्लान अडॉप्ट करना है हम वो चीज़ देखते हैं। मैनेजर को जो है डिसाइड करना है और ये जो है बेस्ट ऑल्टरनेटिव या other alternative courses of actions जो हैं वो होते हैं। फॉर्मुलेटिंग डेरिवेटिव प्लान्स, अब बोलते हैं ये जो है, ये जो है हमारे पास सेवेंथ स्टेप जो है ये हमारी planning में आता है कि हमने कैसे जो है अपने प्लान्स को बनाना है और इसमें जो है हमें डिसीजन वो जो है सपोर्टिंग प्लान के उसमें बनाने हैं और इसमें हमें बाय करनी है इक्विपमेंट्स, मटेरियल, या हमें हायर या ट्रेन करना है वर्कर को और डेवलप करना है एक new product. Quantifying plans by budgeting. अब बोलते जो फाइनल स्टेप है planning का वो क्या है कि हमने जो है कैसे उन्हें क्वांटिफाई करना है और कैसे हमें उन्हें कन्वर्ट करना है बजट्स में। जो हमारे पास ओवरऑल बजट है हमारे एंटरप्राइज का वो जो है क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है कि सम टोटल ऑफ इनकम जो है वो क्या होगी या एक्सपेंसेस जो हैं वो रिजल्टिंग प्रॉफिट्स के साथ जो है वो क्या जाएंगे, ठीक है। तो हमने जो है क्वांटिफाई करना है प्लान्स को बज, अपने बजट के थ्रू कि क्या वो उसके इक्वल है अगर जो हम उसे बजट में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। और इसमें ओवरऑल बजट जो है एंटरप्राइज की वो रिप्रेजेंट करती है कि हमारी टोटल ऑफ इनकम जो है या एक्सपेंसेस जो हैं वो क्या है। अब प्लान्स होते कैसे हैं, किस तरह के होते हैं? लॉन्ग रेंज होते हैं, शॉर्ट रेंज होते हैं, स्ट्रैटेजिक होते हैं, ऑपरेशनल होते हैं, कॉर्पोरेट होते हैं, फंक्शनल होते हैं, प्रोएक्टिव होते हैं या रिएक्टिव होते हैं, स्टैंडिंग वर्सेस सिंगल यूज। ये जो है कुछ तरह के प्लान्स होते हैं। अब इनको जो है हम कल डिस्कस करेंगे डिटेल में। अगर से कोई भी डाउट्स हैं आप पूछ सकते हैं। Thank you class.